भारत माता की भारत माता की भारत माता की सब भाईया बहने कहें राम राम आप सबहें हमरे लिए ही याँ पे सुबहें से अगरत हो हम आप सबहें के करजामा दूबगन आपके इस करद को मैं और ज्यादा मेहनत करके चुकाऊंगा साथियों चार जून नई सरकार में मुझे गरीबों के लिए युवाओं के लिए महिलाओं के लिए किसानों के लिए बहुत सारे बड़े फैसले लेने हैं और इसलिए मैं बरबंकी और मोहनलाल गंज के लोगों से आशिरवाद मांगने के लिए आया हूँ सात्यों आज आपके एक तरफ देश हिद के लिए समर्पिट बीजेपी एंडीए इसका गड़ बंदन है और दूसरी तरफ देश में अस्तिर्ता पैदा करने के लिए इंडी गड़ बंदन मैदान में है जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ रहा है इंडी वाले तास के पत्तों की तरह बिखरना शुरू हो गए है यहाँ जो बबवाजी है बबवाजी यानि हमारे समाजबादी सहजादे अब उन्होंने एक नई बवाजी शरन ली है यह उनकी नई बवाजी है बंगाल में और यह बंगाल वाली बवाजी ने कह दिया है इंडी वालों को कहा है कि मैं आपको बाहर से सपोर्ट करूँगी इंडी गडबंदन की एक और पार्टी ने दूसरी को कह दिया है खबरदार जो हमारे खिलाब पंजाब में बोला पी अम पत को लेकर भी सब किये सब मुंगेरी लाल को भी पीछे छोड़ रहे है इनके सपनों की इंतहा देखिए कॉंग्रेस के एक नेता ने कह दिया कि राए बरेली के लोग प्रदान मंत्री चुनेंगे ये सुनते ही समाजवादी साज़ादे का दिल ही तुट गया बस आंसू नहीं निकले लेकिन दिल के सारे अर्मा बह गए अब आप बताईए इस आप सब लोग इतने तेज तरार है के सारी बात इस हरो इस हरो ने सबज़ लेते हो अब आप बताईए इस उटपतांग खिच्डी को आप लोग वोट देकर अपना वोट बरबाद करोगे क्या कोई भी अपना वोट बरबाद करना चाहेगा क्या अच्छा होगा यहां बारा बंकी में मुहलल गंज में भाजपा का सांसद हो भाजपा सांसद आपके लिए डिल्ली से और लखनव से ज्यादा से ज्यादा योजनाए लेकर आएंगे भाजपा सांसद यहां के विकास के लिए ज्यादा काम करेंगे और यह इंडी गड़बंदन वाले अगर वो सांसद बनता है तो उसके पाद क्या काम होगा उसकी पार्टी उसको क्या काम देगी उसका यही एक माबनन्ड होगा कि तुमने मोदी को एक दिन में कितनी गालिया दी तुमने मोदी को कितनी बड़ी गाली दी क्या तुमारी गाली में कोई ताकत थी क्या ताकि मोदी परिशान हो जाए अगर आपने इंडी गड़ बंदन के सांसत को चुना तो उसको यही काम होगा सुबह उठो मोधी को गाली दो दोपर में दो गाली दो शाम को चार से वार डाल दो और फिर सोजाओ आप मुझे बताईए भाई आपको अपने घर में अगर किसी सहायक की जरूर पड़ती हो आपके दुकान में आपके व्यापार में तो आप उसको लेंगे और कहेंगे भई यह दस काम करने हैं तुमको तुम्हें इतना तंखा मिलेगा मेरे एक काम तुझे पुरे करने है कोई ऐसा आज में रखेगा कि भई तुमको मेरी दुकान के बाहर खड़े रहना है और सामने वालों को बद गाली देते रहना है इसके लिए कोई तंखा देगा क्या इसके लिए कोई किसी को रखेगा क्या कोई समयते राजमी ऐसा करेगा क्या क्या गाली देने के लिए हम किसी को रखते हैं क्या ते गाली देने वालों की जरूरत क्या है भई आपको तो काम करने वाले सांस चाहिए आपका भला करने वाले सांस चाहिए पांच साल मोदी को गाली देने वाले नहीं छेत्र का विकास करने वाले सांस चाहिए और इसके लिए आपके पास एक ही विकल्प है और इसलिए बारा बंकी से बहन राजरानी रावत जी और मुहलाल गंसे भाई कौशल किसोर जी को हर बूत पर विजयी बनाना है साथियों जब देश में दमदार सरकार होती है तो फर्क भी साफ साफ दिपता है कमजोर सरकार का क्या है आज है कल नहीं है कमजोर सरकार का पूरा फोकस इस बात पर होता है कि किसी तरह उनकी गाड़ी चलती ने समय पुरा हो जाए आप मुझे बताईए यहां नवजवान भी है किसान भी है तो बड़ी आसानी से समझ जाएंगे आप मुझे बताईए हंड्रेड सिसी के एंजिन से सो सिसी के एंजिन से आप हजार सिसी की रफ्तार ले सकते हैं क्या ले सकते हैं क्या आपको विकास की तेज रफ्तार चाहिए तो वो सिरफ दमदार सरकार ही दे सकती है बीजेपी सरकार ही दे सकती है साथियों भाजपा की दमदार सरकार का मतलब क्या होता है ये हमारा अवर बहतर जानता है उससे भला अच्छा और कौन जान सकता है यहां बारा मंकी से लोग राम नाम वाली इंट लेकर आयोध्या के लिए पैदल निकले थे जो पहली बार वोट डाल रहे हैं जो युवा है उन्हें पता ही नहीं होगा पांसो साल के इंतजार के बार इतिहात के बहुत बड़ी घटना है कि पीडी दरपीडी हमारे पुर्वट संगर्ष करते रहे बलिदान देते रहे प्याद की पराकास्टा करते रहे पांसो साल के बार और वो दिनियाद कीजिए लोग जब हमारे राम लला को टेंक में देखते थे उनके आंसों नहीं सुकते थे और लोग सरकार को जितनी भद्धी भाषा में गालिया दे सके देते थे लेकिन आज पांसो साल का इंतजार खत्म हुआ के नहीं हुआ पांसो साल का इंतजार खत्म हुआ के नहीं हुआ राम लला भव्य मंदिर में विराजुत हुए के नहीं हुए किसके कारा किसके कारा किसके कारा किसके कारा अरे भाई मोधी मोधी मत करो ये तो आपके एक वोट के कारण हुआ है ये आपके वोट की ताकत है जिसने एक दमदार सरकार बनाई एक मजबूत सरकार बनाई और आपका 500 साल का इंतजार समापत हुआ आपका वोट 500 साल का इंतजार खत्म कर सकता है और इसलिए भाईयो भेनो कमल के निशान पर बटन दबाके आगे भी ये दमदार सरकार बनानी है और दमदार पसले भी लेने है लेकिन जाथियों दूसरी तरफ ये कॉंग्रेस वाले ये सपाँ वाले क्या कह रहे हैं पहले इन्होंने राम लला को टेंट में पहुचाया फैर वोट अपनी वोट में को खुश करने के लिए इन्होंने कहा यहां मंदिर की जगह कोई धर्मशाला बना दो कोई स्कूल बना दो अस्पताल बना दो अब जब मंदिर बन गया तो उन्होंने इतना पेट में जहर भड़ा पड़ा है इतना जहर पड़ा पड़ा है पताने उनकी राम से क्या दुश्मनी है राम लला की प्रान पतिष्टा का निमंतरन फुकरा दिया अब यहां सपा के बड़े नेता यहां तक कहते हैं और वो भी राम लौनी के दिन कहते हैं यह राम मंदिर को बेकार बताते हैं भद्दी-भद्दी बाते करते हैं और कॉंग्रेस तो राम मंदिर पर सुप्रीम कॉड का फैसला पलटने की तैयारी कर रही है सपा कॉंग्रेस वाले जब मैं यह कहता हूँ न कि बैए कॉंग्रेस में ही रहने वाले एक नेता ने कहा है कि वे लोग यह कॉड का निर्णाय पलटना चाहते है कुछ लोगों नहीं यहार ऐसा तो कैसा हो सकता है ब्रह्म में मत रहिए देश जब आज आज़ी का अंदोलन कर रहा था ना और देश के टुकडे करने की बात आती थी तो देश का हर वेक्टी कहा नहीं यहार देश के टुकडे सोड़े होते हैं देश के टुकडे सोड़े होते हैं हो गए एक नहीं हो गए इन्होंने कर दिया और नहीं कर दिया यह किसी भी हद तक जा सकते हैं जी इनका टेश रेकोड यहार आ है इनके लिए देश बेस कुछ नहीं है भई उनके लिए तो उनका परिवार और पावर यही उनका खेल है सपा कॉंग्रेस वाले सरकार में आए तो रामलला को फिर से टेंट में भेजेंगे और मंदिर पर बुल्लोजर चलवा देंगे क्या योगीशी से यही सिखना है क्या अरे जेरा योगीशी से टूसन लो बुल्लोजर कहा चलाना कहा नहीं चलाना साथियों यह चुनावी सभा के लिए मैं कहने के लिए नहीं आया हूँ मुझे चिंता है क्योंकि उनका ट्रेक रेकोर्ड ऐसा है यही इनकी साजिस है अब आज से लोगों को अगर आप वोट दे सकते हैं क्या ऐसे लोगों को वोट दे सकते हैं क्या साथियों ऐसे लोगों तो वोट तो छोड़िये ऐसी सजा करनी चाहिए ऐसी सजा करनी चाहिए उनकी जमानत जबत हो जाए साथियो सपा कौन सकेस के लिए अपने वोट बेंग से बड़ा कुछ नहीं है और जब मैं इनकी पोल खुलता हूँ तो ये बेचेन हो जाते हैं नीन हराम हो जाती है लेकिन फिर क्या करते हैं जैसे बहुत बुखार चड़ जाए न तो वो आज में कुछ भी बोलता है ये भी कुछ भी बोलना शुरू करते थे ऐसी गालिया देते हैं आप मुझे पताईए बाबा साम आम बेड़ कर जब संभिधान बन रहाता तब धर्म के आधार पर आरक्षन के सबसे बड़े विरोधी थे दर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होगा ये संभिधान सभाने नेने किया था और सोच विचार करके किया था अड़े इतने ही नहीं इनके पर नाना ने भी धर्म के आधार पर आरक्षन का विरोध किया था लेकिन दस साल पहले यहाँ यूपी में इन लोगों ने धर्म के आधार पर आरक्षन देने की कोशिश की थी और करना ठका में तो कर दिया करना ठका को उन्होंने अपनी लेबोरेटरी बनाया है इन्होंने करना ठका में क्या किया जितने मुसल्मान थे उन सब मुसल्मानों को रातो रात ओबी सी बना दिया थप्मा मार दिया कागे निकाल दिया अब जो OBC को आरक्षन मिला था उस में से बहुत बड़ा हिस्सा ये लूट करके चले गए और लोग वहाँ हाथ गिस्ते रह गए क्या यहाँ आपका आरक्षन कोई लूट जाए आपको मंजूर है क्या क्या आरक्षन लूट ने देंगे क्या क्या OBC का हग छिनने देंगे क्या क्या AST का हग छिनने देंगे क्या AST का हग छिनने देंगे क्या अरे बाबा साब आमबेर करने जो दिया है उसको कोई हाथ नहीं लगा सकता है और बिहार के इनके चारा गोटाले के जो चेंपियन है अदालत ने जिनको सजा फर्माई है अभी जेल से तबियत के बहाने बाहर गुम रहे हैं वो तो यहां तक कह रहे हैं कि पूरा का पूरा अरक्षान अब मुसल्मान को मिलना चाहिए अब मुझे बताईए इसका मरलब दलीत आदिवासी पिछडे ओबीसी इनके पाथ कुछ बच्चे कहीं नहीं भाई मैं आपकी रक्षा करने के लिए आपके अधिकारों के रक्षा करने के लिए चार सो पार मांगता हूँ आपसे कॉंग्रेस के सरजादे कहते हैं यह नया ले आए भई वो कहते हैं कि आपकी कमाई का एक्ष्रे करेंगे मतलब आपका लॉकर में क्या है आपकी जमीन कितनी है गेहने कितने है सोना कितना चांदी कितनी है आपके मंगल सुत्र कहा है वो लूट चलाना चाहते हैं वो क्या कहते हैं कि आपके पास जो है आपसे ले करके जिसके पास नहीं है उसको दे दिया जाएगा मतलब जो वोट जिहाद करेगा उनको दिया जाएगा भाईयो बहनों ये इनका ट्रेक रकॉर्ड है सपा कॉंग्रेस पुष्टी करन के आगे गुट ने टेक चुकी है और मोडी जब इनकी सच्चाई देश को बता रहा है थे लोग क्या कहें करते हैं और यह लंम्बे समय उनकी आप कर दो उनकी नकाब कर दो उनकी की वोट बेंकी राजमिती को बे नकाब कर दो दिन रात हिंदु मुसल्मान करने वाली उनकी सोच को बेनुकाब कर दो तो वो कहते हैं मोधी हिंदु मुसल्मान करता है अरे मोधी तो बोलना पड़ता है तुम्हारे पापों का ये पुरा इतिहाद देश को बताने के लिए साथियों ये लोग सम्विदान विरोधी है ये दलीत और पिछड़ी विरोधी है मोधी ने आर्टिकल तिन सो सत्तर हटाया इससे जम्मू कश्मीर में भी सम्विदान लाग हुआ वहाँ दलीतों को भी उनके अधिकार मिले वो दो दिन पहले ही C.A.A. कानून के तहट सरनार्थियों को नागरिता मिलने शुरू हो गई है बड़ी खुची-खुची मना करें वो कांगर लेकर के फोटों निकल वा रहे है ऐसे गरीब लोग निरादार पड़े थे देश में कोई उनकी पूछने वाला नहीं था जी इसके जो लाबारती है उनमें ज्यादातर मेरे दलीद भाई बेहन है मेरे पिछडी समाच के भाई बेहन है सपा कांगरेस के लोग इसका भी विरोथ करते है सपा के लोगों ने यूपी में दलीदों के साथ कितना न्याय किया है ये बच्चा बच्चा जानता है जो मोदी देश के समिधान को सबसक्त कर रहा है उसको लेकर अप्पाई भलाते है सबसकार देखिये साथियों बाजबा सरकार बारा बंके के किशान राम सरण बर्माजी को बड़े गर्म के साथ पद्मपुरसकार देती है पद्मसमान देती है कुरुशी में उनके योगदान को नमन करती है और ये कॉंग्रेसी बेनी बाबू जैसे बरिष्ट नेता का डगर डगर अपमान करते हैं और ये देखकर भी सपा के सहजादे चुप रहते हैं वो बेने बाबू जिन्होंने देश और समाद की सेवा में पूरा जीवन खपा दिया उनको इस तरह अपमानित किया है कॉंग्रेस सपाने सात्यो भाजपा सरकार सबका साथ, सबका विश्वाज, सबका प्रयास इस पवित्र मंत्र पंड चलती है मुप्ता नाज हो मुप्त इलाज हो पक्का घर हो या सस्ता गैस का सिलेंडर हो या नन से जल हो ये बिना भेदबाव बिना भेदबाव सबको दिया जाता है आपको याद है ना सपा के साथन में क्या होता था अरे उस समय बिजली भी जो वोड जिहाद करेगा उसके लिए रिजर्व रहती थी बात क्यों को बिजली नहीं मिलती थी और मैं आठ एक और बात कर रहा हूँ जिस वोड बेंक के पीछे लोग बागते हैं वोड बेंक की अब इनकी सच्चाई सबजले लगे हैं तीन तलाग कानून से खुश हमारी माताए बेहने बीजेपी को लगातार आशिरवाद दे रही है बाई और बेहनों राम काज से आगे आप राश्ट काज का समय है राम काज की प्रेला राश्ट काज के लिए है यहां मैथा की खेती बहुत होती है ऐती हर कृसी उपर से जुड़े प्रोसेसिंग उद्योग के लिए यहां अनंत संभावना है बारा बंकी मोहनलाल गंज के छोटे किसानों को पी-एम किसान सम्मा निजी के भी करीपरी एक हजार छेसो करोड के मिले यहां का गंचा मुझे भी बैट दिया गया अब यह गंचा बहुत प्रसिद्ध हो रहा है और हमारे योगी जी ने जो वन डिस्टिक वन प्रोड़क पर अंबिसन चला है न आज मैं भी दुनिया न कहीं जाता हूँ तो मैं गिप क्या लेके जाऊंगा मुझे दिमाग नहीं कपाना पड़ता है मुझे लखना हूँ मैं यूपी सरकार की वेबसाइट पर जाता हूँ योगी जी का वन डिस्टिक वन प्रोड़क देख लेता हूँ और मैं कहता हूँ चलिए ये छे साथ चीज़े ले लो वहाँ दे देंगे लोगों को योगी जी की सरकार ने जिस प्रकार इसको जी आई टेग देया इसकी प्रसिद्धी की है साथियों आप तो जानते हैं मैं 2014 से काम में लगाऊ나। सुच्च्चता अभ्यान सफाई कर रहा हूँ देश साप चुत्रा होना चैकर नी होना चाहिए सुच्चता होनी चैकर नी होनी चाहिए और हमारे लोगी जी भी सफाई कर रहे है वो भी सभाई होनी चाहिए ना दुर्गन जाती है तो निंद आती है क्या तो दुर्गन हटानी पड़ती है ना तो योगी जी वो काम भी बड़ी अच्छा कर रहे है आड़ियत सभाई होने के कारण अब उत्तर प्रदेश में निवेश का माहोल बनाए लोग विश्वास के साथ उत्तर प्रदेश में उद्योग धंदे के लिए रुपिये लगाने के लिए तैयार हुए साथ योग जहां जहां राम के निशान है उनक्षेत्रों को रामा एंड सर्कीट के तहत विक्षित बनाने की योजना यहां तो सत्री का अत्रम है जहां राज कुमारों के शिक्षा दिख्षा हुई थी महादेव कोरिडोर के विकास का काम भी चल रहा ऐसे विकास कारिया हमारी विरासत को भी ससकत करेंगे और परियेटन उद्योगों से युवाव को नए अफसत भी देंगे साथ योविकास और विरासत ये विच्छी भारत बनाने के लिए आपके आशिरवाद मांगता है आपको भारी मतदान करना है ज्यादा से ज्यादा मतदान करेंगे ज्यादा से ज्यादा मतदान करेंगे ज्यादा से ज्यादा लोग मतदान करने के लिए निकलेंगे सुबे दस बजे से पहले मत्दान होगा पहले मत्दान फिर जल्पान पहले मत्दान फिर पहले मत्दान फिर अब आप ऐसा तो नहीं होगा जल्पान याद रखोगे और मत्दान भूल जाओगे ऐसा नहीं होगा ना अचा पोलिंग मुझ जीतोगे सभी फोलिंग बुच जीतोगे पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़ोगे अच्छा मेरा एक काम करोगे मेरा एक काम करोगे क्या कमाल हो या ठंडे हो जाते हो जड़ा हाथ उपर करके बताईए मेरा काम करोगे क्या ये चुनावाला काम नहीं है मेरा परसनल काम है करोगे पक्ता करोगे अज़ा गर-गर जाईएगा जादा से जादा परिवारों में जाईएगा परिवार में हर बुजुर्ग परिवार के मुख्यां के साथ बैठ येगा उनको कहिएगा मोदी जी आये थे और मोदी जी ने आपको राम राम कहा है मेरा राम राम पहुंचा देंगे हर गर में पहुंचा देंगे बोलिए भारत माता की बहुत बहुत धन्यवार को आप सुन रहे थे बारबंकी में जनसभा को संबोधित कर रहे थे जहां उन्होंने वपक्षी पाटियों पर भी जम कर निशाना साधा और साथी जनता के सामने एक बार फिर से विकास का मॉडल को रखा अब देखिए सभी से बातचीत करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को मंच से आप देख रहे हैं